Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 4 मई 2021 के DAINIK JAGRAN के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है कि एमबीबीएस व नर्सिंग के अंतिम वर्ष के छात्र दे सकेंगे सेवाएँ। जैसा कि अभी परसों डिसीजन लिया गया था कि जो वर्कर्स लगे हुए हैं, यानी कि जो डॉक्टर और नर्सेस लगी हुई हैं, उन्हें सरकारी मानदेय दिया जाएगा। तो उसी में एक क्रम आगे बढ़ते हुए अब एमबीबीएस व नर्सिंग के अंतिम वर्ष के छात्र भी, छात्राएँ भी इस समय जो कोविड की महामारी चल रही है उसमें अपनी सेवाएँ दे सकेंगे। कोरोना से लड़ने में मानव संसाधन बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई उपाय किए हैं। योग्य डॉक्टरों और नर्सों की कमी पूरी करने के लिए सरकार ने एमबीबीएस व नर्सिंग छात्र के अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं की सेवाएँ लेने को मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही नेट पीजी की परीक्षा कम से कम 4 महीने के लिए स्थगित कर दी गई है ताकि एमबीबीएस के छात्र बिना किसी तनाव के सेवाएँ दे सकें। प्रधानमंत्री कार्यालय ने सोमवार को एक बयान में कहा कि ऐसे सभी पेशेवर जो 100 दिन की छुट्टी पूरी करते हैं, सॉरी ड्यूटी पूरी करते हैं, उन्हें अगली नियमित सरकारी भर्ती में प्राथमिकता दी जाएगी और पीएम विशिष्ट कोविड राष्ट्रीय सेवा सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट है, देश में कोरोना संकट की चुनौतियों के बावजूद निर्यात बेहतर रहने की उम्मीद। कोरोना संक्रमण के प्रकोप के बावजूद दुनिया के बड़े बाजारों में उत्साहजनक मांग को देखते हुए निर्यातकों ने कारोबार बेहतर रखने की उम्मीद जताई है। Federation of Indian export organisations यानी फियो के प्रेसिडेंट एस के सराफ ने कहा है कि ज़्यादातर राज्यों में कोरोना के कारण लगाए आंशिक या संपूर्ण प्रतिबंधों से मैन्युफैक्चरिंग और निर्यात सेवाएँ संबंधित गतिविधियों को छूट दी गई है। केंद्र ने वस्तुओं की अंतर्राज्यीय आवाजाही की अनुमति भी दे रखी है। सराफ के अनुसार कारोबार के प्रकोप के कारण उद्योगों को थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसकी मुख्य वजह यह है कि उद्योग में पूर्ण श्रम शक्ति के साथ काम नहीं हो पा रहा है। हमें उम्मीद है कि कोरोना की दूसरी लहर मई में दूसरे सप्ताह के बाद कमजोर पड़ती जाएगी। इसका मतलब यह है कि इसके बाद स्थिति बेहतर होनी चाहिए। भारतीय उद्योग जगत को और ख़ास तौर पर निर्यातकों को बड़े बाजारों से लागत अच्छी मांग मिल रही है। इसे देखते हुए हमें निर्यात में बढ़ो-, बेहतर बढ़ोतरी की उम्मीद है। नेक्स्ट है, चीनी उत्पादन 2.99 करोड़ टन पहुंचा। चीनी उद्योग के संगठन इंडियन शुगर मिल्स एसोसिएशन ने सोमवार को कहा है कि मार्केटिंग सत्र 2020-21 में अप्रैल तक देश का चीनी उत्पादन 2.99 करोड़ टन तक पहुंच गया है। चीनी मिलों ने अब तक चौवन से पचपन लाख टन के निर्यात के लिए अनुबंध किया है। इसमें से 35 लाख टन का निर्यात किया गया है और इस महीने के अंत तक 10 लाख टन और निर्यात किए जाने की उम्मीद है। एथेनॉल के बारे में इस्सा ने कहा कि चीनी मिलों ने इस साल के 19 अप्रैल तक ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को एक सौ सत्रह दशमलव सात दो करोड़ लीटर एथेनॉल की आपूर्ति की है, जबकि उनसे कुछ अनुबंध तीन सौ दो दशमलव पाँच तीन करोड़ लीटर का हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ है, मनरेगा के तहत बढ़ने लगी काम की मांग। कोरोना की वजह से देश में कई राज्यों में लॉकडाउन की स्थिति से श्रमिक फिर से अपने अपने राज्यों की ओर लौटने लगे हैं। इस बात की पुष्टि अप्रैल महीने में मनरेगा के तहत काम मांगने वालों की संख्या में होने वाली बढ़ोतरी के आंकड़े भी यही दर्शा रहे हैं। महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, पंजाब, हरियाणा जैसे प्रमुख औद्योगिक राज्य कोरोना से प्रभावित हैं और इन राज्यों में लॉकडाउन जैसी स्थिति है। कोरोना को लेकर अनिश्चितता को देखते हुए गैर जरूरी वस्तुओं के उत्पादन में लगे छोटे संयंत्रों से काम में काम करने वाले आधे श्रमिक या तो अपने राज्यों को लौट चुके हैं या फिर लौट रहे हैं। छोटे छोटे रेस्टोरेंट, ढाबा या खुदरा दुकानों में काम करने वाले श्रमिक भी अपने मूल राज्य में लौट रहे हैं। एसबीआई इकोरैप की रिपोर्ट के मुताबिक इस वर्ष अप्रैल में मनरेगा के तहत गांवों में काम की मांग में पिछले अप्रैल के मुकाबले बानवे फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ है, ग्रेग एबल होंगे वॉरेन बफेट के उत्तराधिकारी। दुनिया के सफलतम निवेशकों में एक और बर्कशायर हैथवे के प्रमुख वॉरेन बफेट ने अपनी उत्तर, अपने उत्तराधिकारी को लेकर चली आ रही अटकलों पर विराम लगा दिया है। बफेट ने कहा कि अगर उन्होंने कंपनी का कार्यभार छोड़ दिया तो ग्रेग एबल उनकी उनका स्थान लेंगे। इससे भारतवंशी और बर्कशायर हैथवे के इंश्योरेंस कारोबार के वाइस चेयरमैन अजीत जैन की उम्मीदों को झटका लगा है। बफेट खुद कई बार जैन की कार्यशैली और कारोबारी समझ की तारीफ कर चुके हैं। वैसे बफेट ने यह भी कहा कि अगर एवल को कुछ हो जाता है तो कंपनी के सीईओ की जिम्मेदारी जैन संभालेंगे। सीएनबीसी से बफेट ने कहा कि कंपनी के निदेशक बोर्ड इस पर एकमत हैं कि अगर मुझे आज रात कुछ हो जाता है तो अगली सुबह ग्रेग एबल मेरी जगह ले सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, अमेरिका पर कभी दूसरा आतंकी हमला नहीं होगा। ये स्टेटमेंट दिया है जो बाइडेन ने। पाकिस्तानी अलकायदा आतंकी ओसामा बिन लादेन को मारने के 10 वर्ष पूरे होने के अवसर पर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि अमेरिका अपनी इस प्रतिबद्धता पर कायम है कि अब इस देश पर कोई दूसरा आतंकी हमला नहीं होगा और अमेरिकी लोग सुरक्षित रहेंगे। तब के उपराष्ट्रपति जो बाइडेन ने एक बयान जारी करके कहा कि तत्कालीन राष्ट्रपति बराक ओबामा ने उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा दल के सदस्यों के साथ बुलाया और 2011 को व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में अमेरिकी सेना के हाथों ओसामा बिन लादेन को मार गिराते हुए दिखाया। वह क्षण मैं कभी नहीं भूलूँगा। लादेन को ढूंढ निकालने वाले अमेरिकी गुप्तचरों की तारीफ करते हुए बाइडेन ने कहा, अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने साहस का परिचय देते हुए प्रशिक्षित अमेरिकी दल बल की मदद से ओसामा को सबक सिखाया। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है टीके की उपलब्धता में पेटेंट की बाधा, और यह आर्टिकल लिखा है आर्थिक मामलों के जानकार भरत झुंझुनवाला द्वारा। आर्टिकल में लिखा गया है कि देश कोरोना संक्रमण के जिस कहर से जूझ रहा है उसमें उम्मीद की एक बड़ी किरण यही है कि हमारे पास कोरोना रोधी टीके उपलब्ध हैं। वैसे तो सरकार ने अब कई विदेशी टीकों को भी हरी झंडी दिखा दी है, इसके बावजूद भारतीय टीकाकरण अभियान का दारोमदार मुख्य रूप से दो vaccine Serum Institute of India द्वारा एस्ट्राजेनेका के साथ विकसित कोविशील्ड और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन पर है। इन टीकों का अपना एक अर्थशास्त्र भी है। सीरम के अनुसार एक टीके की बिक्री पर आधी रकम उसे रॉयल्टी के रूप में एस्ट्राजेनेका को देनी पड़ती है। यह उसके लिए घाटे का सौदा है, इसलिए वह राज्यों को अपना टीका तीन सौ रुपये और निजी क्षेत्र को उससे अधिक दाम पर बेचना चाहती है, ताकि केंद्र सरकार को एक सौ पचास रुपये में बेचने पर हुए घाटे की भरपाई की जा सके। इससे पचहत्तर रुपये तो उसे एस्ट्राजेनेका को रॉयल्टी की मद में देना पड़ेंगे। यह रॉयल्टी हमें इसलिए देनी पड़ रही है क्योंकि हमें विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ के अंतर्गत उत्पाद पेटेंट कानून स्वीकार किया हुआ है। इसके अंतर्गत विदेशी कंपनी द्वारा पेटेंट किए गए किसी भी उत्पाद को हम अपने देश में नहीं बना सकते। उन्नीस सौ पचानवे के पहले पेटेंट कानून में उत्पाद पेटेंट की व्यवस्था थी, यानी किसी भी माल को कोई भी उद्यमी बना सकता था, बशर्ते उसे बनाने में वह उस प्रक्रिया का पालन न करे जिस प्रक्रिया से पेटेंट धारक ने उस माल को बनाया है। जैसे कोविशील्ड को एस्ट्राजेनेका ने किसी विशेष प्रक्रिया से बनाया है। उत्पाद पेटेंट के अंतर्गत कोविशील्ड को भारत के उद्यमी बना सकते हैं, बशर्ते वे उसे किसी दूसरी प्रक्रिया से बनाएं। यूं समझिए कि लोहे की सरिया को यदि एस्ट्राजेनेका ने गर्म करके पतला किया तो उत्पाद पेटेंट के अंतर्गत उसी सरिया को हथौड़े से पीटकर पतला करने का हमें अधिकार था। यदि हम डब्ल्यू टी ओ के प्रोसेस पेटेंट को निरस्त कर देते हैं तो विश्व की अन्य कंपनियों के टीके बनाने में स्वतंत्र हो जाएंगे, बशर्ते उनके द्वारा अपनाई गई उत्पाद प्रक्रिया का उपयोग न करें।
आगे आर्टिकल में बताया गया है कि फिलहाल कोरोना वायरस म्यूटेट कर रहा है। जिस प्रकार फ्लू का वायरस हर वर्ष म्यूटेट करता है, हर वर्ष उसका नया टीका बनता है, उसी प्रकार आने वाले समय में हर वर्ष कोविड के नए टीके का आविष्कार एवं उत्पादन करना आवश्यक हो जाएगा। इसलिए भारत को अपने टीके बनाने के लिए भारी निवेश करना चाहिए। भारत बायोटेक के अनुसार उन्होंने कोवैक्सीन का आविष्कार मूलतः अपनी आर्थिक ताकत के आधार पर किया है। सर्वप्रथम सरकार को अपनी फार्मा कंपनियों को नए टीके विकसित करने के लिए धन उपलब्ध कराना चाहिए, जिससे भविष्य में पैदा होने वाले वायरस के लिए नए प्रतिरूपों का सामना करने के लिए हमारे पास टीकों की पर्याप्त संख्या उपलब्ध हो। नेक्स्ट आर्टिकल है, मिलकर करें कोरोना से मुकाबला। हालांकि ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी देख लेते हैं इसे। कोरोना की दूसरी लहर ने भारत को एक तरीके से पूरी तरीके से घेर रखा है, चारों ओर हाहाकार मचा हुआ है, परंतु कोई भी इस प्रश्न का उत्तर गंभीरता गंभीरता से ढूंढने का प्रयास नहीं कर रहा है कि कुछ समय पूर्व जो स्थिति नियंत्रण में थी वह यकायक अनियंत्रित कैसे हो गई। इसमें संदेह नहीं है कि एक वर्ग महामारी की वर्तमान विकरालता का जिम्मेदार सरकारी व्यवस्थाओं को ठहरा रहा है और यह कोई नई बात नहीं है। दुनिया में जब महामारी का कोई भी रूप मानवीय विध्वंस करता है तो चारों तरफ आरोप प्रत्यारोप का खेल शुरू हो जाता है। यह प्रवृत्ति सदियों से चली आ रही है। सफलता का श्रेय लेने के लिए सभी तत्पर रहते हैं और असफलताओं की जिम्मेदारी लेने का साहस किसी में नहीं होता है। हम भूल जाते हैं कि समाज का एक अभिन्न भाग होने के कारण सफलताओं और विफलताओं में हमारी सामूहिक भूमिका होती है। सरकार क्या कर सकती है और सरकार को सरकार की क्या खामियां हैं, आज चारों ओर विमर्श का विषय यही है। ऐसा होना भी चाहिए। लोकतंत्रात्मक व्यवस्था की सबसे पुरानी खूबी ही अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, परंतु कहीं भी कोई यह स्वीकारने को तैयार नहीं है कि व्यवस्थागत कमियों से इतर कुछ हमारी भी जिम्मेदारियां हैं जिसे निभाने में हमारी चूक हुई है। कोरोना की मौजूदा रफ्तार को देखते हुए देश में इस समय सबसे अधिक जरूरत घरेलू स्तर पर संवाद की मजबूत बनाने की है। साथ ही ऐसे बहुआयामी पक्षों को साम, सामने लाने की भी है जिसमें इस महामारी का मुकाबला सकारात्मकता को बनाए रखते हुए किया जा सके। वर्तमान परिदृश्य में रिटोरिकल थ्योरी कारगर सिद्ध हो रही है। यह संवाद का वह तरीका है जिसके तहत अलग अलग क्षेत्र के लोग एक संकट से निपटने में जुटे तमाम विभाग अपने अपने तरीके से जनता से ऐसी संवाद करते हैं जिनके बीच आपसी समन्वय बना रहे। नेक्स्ट आर्टिकल है आपराधिक लापरवाही।
ऑक्सीजन की किल्लत से कोरोना मरीजों के दम तोड़ने का सिलसिला कायम रहना अव्यवस्था के अराजकता की हद तक पहुंचने की कहानी कह रहा है। यह शर्मनाक है कि 10 से 12 दिन बीत जाने के बाद भी ऑक्सीजन की किल्लत खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। गत दिवस कर्नाटक के एक अस्पताल में ऑक्सीजन के अभाव में 25 मरीजों ने दम तोड़ दिया। इसके पहले इसी तरह की घटनाएं देश के विभिन्न अस्पतालों में घट चुकी हैं, जिसमें तमाम कोरोना मरीजों की जानें गई हैं। इसमें देश की राजधानी दिल्ली के भी अस्पताल हैं। जिन कोरोना मरीजों के घर पर ऑक्सीजन नहीं मिल रही, उन्हें उनकी मौत हो गई है। उनकी तो गिनती करना ही मुश्किल है। ऑक्सीजन संकट के मामले में यह देखना हैरान परेशान करना है कि तमाम बड़े अस्पतालों ने भी ना तो ऑक्सीजन प्लांट लगा रखे हैं और ना ही उसके भंडारण की कोई ठोस व्यवस्था कर रखी है। वे चंद ऑक्सीजन सिलेंडर रखते हैं जो संकट के दौर में जल्द ही खत्म होने लगते हैं। यही कारण है कि वे रह रहकर ऑक्सीजन की कमी की गुहार लगाते दिखते हैं। और यह और कुछ नहीं, अस्पतालों की आपराधिक लापरवाही है। सवाल यह है कि ऐसा कोई तंत्र क्यों नहीं है जो इसकी निगरानी करता हो कि अस्पताल जरूरी संसाधनों से लैस है या नहीं। तो ये आज का यानी 4 मई 2021 का DainikJagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।